अस्सलामुअलैकुम।
वालेकुम
जहाँ जहाँ G Sarkar देखा जा रहा है पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर, आप सब लोगों को खुश आमदीद है। थैंक यू वेरी मच। आप प्रोग्राम देखते हैं, नीचे अपने कमेंट बॉक्स में यूट्यूब पे डेफिनेटली कमेंट्स भी लिखते हैं। आ, कई दफ़ा आप सख्त कमेंट भी लिख जाते हैं जो हम बिल्कुल बुरा महसूस नहीं करते, लेकिन अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश में भी हम लोग लगे रहते हैं। बुलाते हैं आज की शख्सियत को, हैं जी, इससे पहले कि हम वक्त ज़ाया करें।
जी बिल्कुल।
एंकर हैं जी, न्यूज़ कास्टर हैं, बड़ी खूबसूरत पर्सनालिटी के मालिक हैं जनाब salman hassan साहब, और उनके साथ तशरीफ़ लाती हैं कराची की हमारी आर्टिस्ट मोहतरमा humaira bano साहिबा जी। वैसे इन लोगों का मिलना आपको ज़रूरी नहीं था, लेकिन चलिए अच्छा है, इनको भी किसी ने खबर ही बन जाए।
सकता कोई खबर ही बन जाए,
अस्सलाम वालेकुम जी,
वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम।
and thank you very much for joining us.
Thank you so very much inviting us.
अरे अल्लाह अकबर। सलमान भाई से शुरू कर लें। सलमान भाई, great journey, very interesting journey.
बहुत शुक्रिया मान भाई, और इट्स एन ऑनर।
अरे भाई,
सफ़र बहुत तवील है, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म,
और uh, आज uh, समझ लें इस साल मुझे मेरी मेरा जो करियर है इस फील्ड का वो बालिग हो जाएगा, यानी मुझे अट्ठारह साल हो जाएंगे जी।
अरे माशाल्लाह,
तो <laughs> उसका पहले बनवा लिया था।
शनाख्ती कार्ड बनेगा उसका।
बहुत क्यूट खबर है सर, टेंशन वाली खबर भी होती है, थोड़ा अच्छी लगती है सर, बहुत क्यूट है सर।
अच्छी लगती है इनके मुंह से क्योंकि क्यूट है ना ये।
बिल्कुल ही अच्छी लगी।
<laughs> नहीं लेकिन इनको देख के लगता कोई अच्छी खबर ही सुनाएंगे।
अच्छा
हाँ
हाँ, थोड़ा सा अपने अर्ली फेज के हवाले से बताइए, अर्ली पीरियड कहाँ तालीम हासिल की और कहाँ पैदा हुए?
कराची में पैदाइश और उसके बाद कुछ तालीम हासिल की लंदन में, इंग्लैंड में, फिर वापस आया, वापस आके जॉब स्टार्ट की। और जो मेरी आप समझ लें कि मीडिया इंडस्ट्री में जो पहली जॉब थी वो जियो में थी।
एज एच आर में थी वो।
एग्जैक्टली।
हाँ, वही मैं जानना चाह रहा हूँ, एच आर का आदमी खबरें पढ़ रहे
तो वहाँ पर
खबरें पढ़, हाँ
है, ये खुला तजाद नहीं?
और एचआर की खबरें नहीं बता रहा।
<laughs>
हाँ, कभी एचआर की खबरें पढ़ती हैं वहाँ?
हाँ
अब पढ़ते हैं <laughs> बेसिकली पढ़ जाते हैं उनको,
जी
हाँ।
एचआर वालों को।
नहीं तो एचआर से खबरें पढ़ने तक का as as a news caster,
नुमान भाई, एचआर एडमिन में मैंने तकरीबन एक साल वहाँ पर जॉब की। असल में इन हाउस ऑडिशंस हो रहे थे, तो मुझे उस वक्त जियो ने मौका दिया, लेकिन हमारी ट्रेनिंग हुई, इसमें कोई शक नहीं है।
how old were you जी जब आपने शुरू किया?
हम आई गेस मैं शायद उस वक्त अंदाज़ा लगा लें अट्ठारह साल हो गए, इससे पीछे चले जाएं आप तो कैलकुलेट कर लें कि मैं नहीं बहुत ज़्यादा
हम्म, फिफ्टी फाइव में से अठारह निकालो,
फिफ्टी फाइव में से
चौवन बचे।
चौवन।
वो पचपन नहीं बचपन की बात कर रहे हैं।
कैसी हैं हुमैरा साहिबा?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
2002 या 4 से करियर का स्टार हुआ और उसके बाद माशाल्लाह बहुत सारा काम कर लिया और बहुत ही ज़्यादा काम कर लिया।
चार
कैसा फील होता है जी, और कहाँ से काम शुरू किया है? शौक था हमेशा से?
शौक था, अपनी स्टूडेंट लाइफ तक था, लेकिन मैंने एक बार ट्राई किया था पीटीवी जाके, तो वहाँ तक पहुँचने तक मुझे काफ़ी टाइम लगा, आ, कोई ढाई तीन घंटे उनके रूम तक। और वहाँ नहीं, इतने सारे प्रोसीजर से गुजरे, इतने घंटे उन लोगों ने बिठाया।
चौथे फ्लोर पे थे क्या?
मैं और मेरी काफ़ी सारी फ्रेंड्स गए थे, उन्होंने स्क्रिप्ट दिया और मैंने ऑडिशन दिया। उन्होंने कहा नहीं तुम तो एक्ट्रेस बन नहीं सकती, और मुझे लगता भी नहीं, आप लोगों को भी नहीं लगता होगा इसके अंदर कुछ है नहीं ना, चलें।
अरे
अरे वाह।
और मैं जितने कॉन्फिडेंस से आई थी, मेरा कॉन्फिडेंस लेवल ठस यहाँ आ गया।
ओ।
लेकिन चैलेंज भी तो बन गया ना।
जब मैं पीटीवी से बाहर निकली तो जो मेरी फ्रेंड्स I थी वो पहले बड़ी खुश खुश थी, और मैं थोड़ी डर डर के आई थी।
काजिम पाशा के लिए।
जब मैं बाहर निकली वो सब डरी हुई थी और मैं बिल्कुल रोने वाली हुई हुई थी। लेकिन मैंने बाहर निकल के जब मैं रोना शुरू किया तो उन सबने कहा रोना नहीं है, तुम ये दोबारा ऑडिशन दोगी। मैंने कहा नहीं मैं ऑडिशन नहीं दूँगी। उसके बाद मैंने वाकई कभी ऑडिशन नहीं दिया। और मैंने दोबारा जो काम शुरू किया है वो 2004 में शुरू किया है। उस वक्त तक मैं अपनी शादी, एक बेटा और डिवोर्स हो चुकी थी। अब मैं बैंक में जॉब कर, सारे काम करके मैंने कहा आप जाओगे किसी लड़ना पड़े तो आराम से लड़ने बनता।
सारे काम करके आई थी आप। हाँ, मैंने वो कहने ने ना मैं सारा कुछ नबेड़ के ना फिर दोबारा।
हाँ मैं बैठ के जरा जाऊँ। फिर जब मैं गई वो इस तरह गई कि मैंने हम टीवी पे एक प्ले किया, दिल दिया दहली, जो यासिर नवाज़ डायरेक्ट कर रहे थे, और साथ ही जियो से कुछ कुछ सचमुच जो कि अमीर इमाम साहब मरहूम वो प्रोड्यूस डायरेक्ट कर रहे थे, उसमें मुझे इन दो प्लेज में पहली बार चांस मिला।
आपको मज़े की बात बताऊँ, खालिद एजाज साहब, रूही एजाज साहिबा के मियाँ, बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान टेलीविज़न का, पहले ऑडिशन में उन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दिया था।
जी,
अरे यार।
फिर कुछ अरसे के बाद मैंने एक ड्रामा किया जो वो खुद प्रोड्यूस कर रहे थे, उसमें काम किया, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें उन्होंने मेरी तारीफ़ की। तो मैंने उनको कहा कि सर मैं वही मुंडा वां जिन्होंने तुसी जिन्हों तुसी रिजेक्ट किया सी।
वाह, क्या बात है,
तो ये मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, इसलिए नाम भी लिए हैं मैंने उन लोगों के।
नौमान भाई ये बड़ा ये फैक्ट है, इससे घबराना नहीं चाहिए कि अगर आप रिजेक्ट हो गए ज़िंदगी में।
वेरी गुड वेरी गुड।
जी जी बिल्कुल,
मेरे साथ भी यही हुआ है पहला ऑडिशन। और आपको मैं दिलचस्प बात बताऊं कि मेरा पहला ऑडिशन किसने करना था जो कि हुआ ही नहीं। अवारी टावर में उस ज़माने में हो रहे थे ऑडिशंस, तो मुझे जी एग्जैक्टली
और शफी कोर्ट बिल्डिंग में,
जी,
नहीं अवारी टावर में, अवारी टावर में
हमारी में भी हो रहे थे, वहाँ भी, दोनों जगह।
हवाई टावर्स में।
हाँ। अच्छा वहाँ मुझे
शफी में भी जी,
वो जो रिजेक्ट हो रहे थे वहाँ जा रहे थे।
उन्होंने कहा जी आ जाएँ।
अच्छा अच्छा।
<laughs> अब मुझे उन्होंने बिठाया, उन्होंने कहा कि जी अभी आ जाएँ आप, आपके साथ अभी दो मिनट बाद जो है डॉक्टर साहब आते हैं वो ले जाते हैं, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम साहब। अच्छा डॉक्टर साहब आए, हाँ भाई salman hassan, अच्छा जी आ जाओ भाई आ जाओ आ जाओ तुम्हारा इंटरव्यू, अच्छा जी ऑडिशन का ऑडिशन आ जाओ ले जाते हैं। उनका जो स्टाइल है एक खास, आपको पता है, बहुत अच्छा उनसे ज़ाहिर एक ताल्लुक़ रहा, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे।
हाँ हाँ,
आमीन।
आमीन आमीन आमीन।
तो वो ले गए मुझे, बिठाया उन्होंने, उन्होंने कहा बस मैं दो मिनट में आ रहा हूँ, उसके बाद आपसे मैं कुछ ऑडिशन लूँगा, खबरें पढ़वाऊँगा, वो आपने पढ़नी है। उसके बाद फिर आप यकीन जाने दस मिनट गुजर गए, वो आई नहीं वापस। और कमरे में अंधेरा भी था थोड़ा थोड़ा, मुझे डर भी लग रहा था, पता नहीं अल्लाह खैर ही करे,
वो
यही ऑडिशन था, यही
आप चाह रहे हो जल्दी आ जाए ताकि डर ना लगे,
डर ना लगे।
ऑडिशन था।
अच्छा खैर अब मैं ज़रा थोड़ा हुआ तो थोड़ी देर बाद कोई शायद सफाई करने वाला अंदर आया, कह रहे मुझे देख रहा है, मैं कह रहा हूँ यार वो डॉक्टर साहब मुझे बिठा कर गए, डॉक्टर कौन? मैंने आमिर लियाकत साहब, वो तो चले गए। खैर उसके बाद मेरा जो किसी और ने इंटरव्यू लिया, आ, उन्होंने मुझसे कुछ ऐसे सवालात किए जिसका जवाब मैं उस पर नहीं दे पाया, नहीं
जो बताने वाले नहीं है।
हाँ।
<laughs> बता, बता गलत बताए थे,
जी जी।
तुम भी वही कर लो।
तो उसकी बुनियाद पे उन्होंने कहा कि नहीं जी हम आपको बता देंगे। फिर वो नहीं हुआ ज़ाहिर है मेरा तो, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी।
है है। जी जी।
उसके बाद 2004 में ऐसी एक मुझे फ़ोन कॉल आई, वहाँ गया। अब जैसे हम सब लोग अभी बैठे हुए हैं तो मैं तो उनके साथ काम करता था, तो मुझे जो वो कॉन्फिडेंस लेवल था उसका मसला ही नहीं था कोई।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ हाँ।
मैं बैठा, उन्होंने कहा जी ये कैमरा है, ये सामने प्रॉम्प्टर है, ये खबर रखी है, ये पढ़ दें। मैंने जब पढ़ा उन्होंने कहा यार ये तो बगैर फंबल के इसने पढ़ दिया है, इसका प्रॉपर इंटरव्यू करते हैं। फिर वहाँ पर मेरा जो सूफ़ी साहब थे, नासिर बेग चुगताई साहब, उन्होंने इंटरव्यू किया। उन्होंने कहा इंटरेस्ट, मैंने कहा सर स्पोर्ट्स में मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है, क्रिकेट में बहुत ज़्यादा। अच्छा जी ज़रा बताएं, कमेंट्री कर लेते हैं आप? मैंने कहा जी सर मैं कर लेता हूँ, शौक़ भी है मुझे। खैर छोटी सी उन्होंने कहा कि कमेंट्री करके दिखाएँ, वो कर दी। वहाँ मुझे अप्रूव किया उन्होंने।
ये जो उसकी क्रिकेट की कमेंट्री की थोड़ी सी कोई आइटम शाइटम कोई है ऐसा?
जी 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 मेरी भी फरमाइश।
अब तो इतने सारे मैचेस आ गए हैं, उस ज़माने में तो आपको पता है 92 का जो है वो चल रहा था वर्ल्ड कप का, कुछ यानी कि समझ लें कि पार्टनरशिप हो गई थी, और पार्टनरशिप के बाद जो है वो अचानक वसीम अकरम साहब जो है स्पेल चेंज हुआ, वो बॉल कराने आए तो आए भागते हुए उन्होंने गेंद कराई, ये गेंद कराती जो है वो बॉल सीधी एलन लैम जो है वो उससे एल बी डब्ल्यू आउट हो गए।
हाँ। हम्म हम्म।
अच्छा एलन लैम आउट हुए, उसके बाद क्रिस लुइस आए थे, वो भी मुझे याद है, जो सियाह फार्म उनके प्लेयर
हालांकि तीस साल हो गए,
माशाअल्लाह
वेरी गुड।
पक्के थे तब।
ओ
जो पचपन है ना
हाँ।
बचपन।
उनमें से आप तीन चार ही ऊपर नीचे कर सकते हैं।
ऊपर नीचे कर। अच्छा आखिरी विकेट तो आपको याद होगा ना कि खान साहब ने, इमरान खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर बन गए, साबिक प्राइम मिनिस्टर हमारे, उन्होंने बॉल कराई थी और रिचर्ड इलिंगवर्थ जो थे बैट्समैन थे, उन्होंने शॉट खेला।
जी जी।
रमीज़ राजा जो कि पीसीबी चेयरमैन है, उन्होंने ये कैच पकड़ा था, फिर सजदा किया, तो वो भी सब कुछ याद है।
जी जी।
और
वाह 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 वाह।
वाह भाई वाह।
रिचर्ड इलिंगवर्थ जो है बाद में अंपायर बन गए थे।
उनके शोज जो देखे मैंने, मतलब बड़ी बात को छोटी बात करके पेश कर देते हैं।
हाँ।
आ, हमारी जो फील्ड है इसमें इख्तसार की ही अहमियत है।
हम्म।
आपने तफसील बतानी है तो आप वो तो दस मिनट की वीडियो बना के भी दे सकते हैं, आपने दो जुमले में बताना है।
जी जी।
वो हम इंडिया से शो कर रहे थे तो उन्होंने कोई गाना सुनाया वहाँ से कि जी आ, कोई भी पैरोडी गाना सुनाया कि आप हारेंगे हम जीतेंगे।
जी जी। हाँ। हाँ। हाँ।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा फ़र्ज़ करें कि हम जीत जाते हैं, क्योंकि फाइनल तो हम जीते थे चैंपियंस ट्रॉफी का,
हम्म
और जीते भी थे वो मैच।
जीते भी थे, तो मैंने कहा अगर हम जीत जाते हैं तो क्या करेंगे?
हाँ।
उनको समझ नहीं आया क्या करें। मैंने कहा एक काम करते हैं, उस पर नजम सेठी साहब थे पीसीबी चेयरमैन, मैंने कहा एक काम कीजिएगा कि आप जो है वो हमसे नजम सेठी ले लीजिएगा और शिल्पा शेट्टी हमें दे दीजिएगा।
जी जी।
सलमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हुमैरा साहब मौजूद हैं। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा g sarkar में हाजिर होते हैं जी।
Welcome back to G Sarkar. Humaira साहिबा, आप समझते हैं कि आपको वो रिस्पांस और वो चीज़ें मिली जो मिलनी चाहिए थी,
मेरा ख्याल है कि जितना काम मैंने किया है और एक आर्टिस्ट जो ऑनेस्ट है अपने काम से और उसको जो मकाम मिलना चाहिए, अभी तक मुझे लगता है मुझे वो नहीं मिला।
और इसकी क्या वजह आपको लगती है? What what can be the reason?
शायद हमारे यहाँ आपको पता ही है लॉबी सिस्टम्स, हर चैनल, हर प्रोडक्शन हाउस के डिफरेंट लॉबीज़ बनी हुई हैं, वो उन्हीं लोगों को प्रमोट ज़्यादा करते हैं जो उनकी लॉबी का हिस्सा है।
हम्म हम्म लॉबी सिस्टम तो पूरी दुनिया में है। मैं आपको सच्ची बात बताऊं, यहाँ तक कि ऑस्कर्स में भी लॉबी बनती है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्यों ना अपने आप को ऐसा आर्टिस्ट बनाया जाए कि आप किसी लॉबी में फॉल ना करें।
नहीं, मैं आ, किसी भी लॉबी में नहीं हूँ। आप ये देखें कि मैं ए आर वाई पे भी काम कर रही हूँ और जियो पे भी, हम पे भी, मैंने एक्सप्रेस और टी वी वन पे भी काम किया, ए प्लस पे भी।
हम्म हम्म हम्म
मुझे लगता है कि अगर मैं एक ऑनेस्ट एक्ट्रेस हूँ, एक आर्टिस्ट हूँ और मैं अपने आप को प्रूव करना चाहती हूँ तो मुझे किसी लॉबी का हिस्सा नहीं बनना है, बल्कि मुझे अपने काम से प्रूव करना
कैसे महसूस हुआ कि आई कैन डू एक्टिंग?
है। क्योंकि मैं अपने स्कूल टाइम में भी टैबलो और ड्रामास और स्पीच वगैरह लिखती भी थी। इवन जब वो उसकी रिहर्सल हो रही होती थी तो मैं ही वो रिहर्सल करवाती थी लाइक ए डायरेक्टर, और उसमें मैं एक्ट भी कर रही होती
तो why didn't you choose direction?
क्योंकि मुझे एक्टिंग ज़्यादा पसंद थी।
हर आर्टिस्ट की कोई ना कोई इंस्पिरेशन होती है, किसी के काम को ऑब्जर्व करती हैं, क्योंकि हम इन्हीं लोगों में काम करके इन्हीं लोगों से सीखते हैं।
जी। मैं जब इस फील्ड में आई तो मेरे साथ जो मेरे सीनियर्स होते थे मैं उनसे बाकायदा पूछती थी। मैंने मोइन अख्तर मरहूम साहब से तो बहुत क्वेश्चंस करती थी, क्योंकि उनके साथ मैंने कुछ कुछ सचमुच पहला मेरा जो प्ले था उनके साथ किया था, तो उनसे मैं बहुत पूछती थी, बहुत सीखती थी। अच्छा, और जो मेरी आइडियल पर्सनैलिटी थी एक्ट्रेस, और वो थी बुशरा अंसारी। मैं हमेशा उनको देखती थी, उन्हीं के किए हुए जितने भी पैरोडीज़ और ये सब थी वो मैं लिखती भी थी अपने अल्फाज में, और वो कॉलेज में करवाती भी थी, खुद भी करती थी, और हमेशा से उन्हीं को देखती थी और वो मुझे हमेशा से पसंद थी, आज भी पसंद है। और मुझे लगता है नहीं नहीं, मैं बिल्कुल सीरियस कर रही हूँ।
लेकिन आप वो वाला काम नहीं कर रही हैं, आप एक सीरियस ड्रामा कर रही हैं, कोई चुड़ैल सास का या चुड़ैल माँ का या
जी नहीं, चुड़ैली बड़ी खुर्रांड किस्म की सास, सौतेली माँ, हाँ मोस्टली ऐसे वाले कैरेक्टर्स।
हाँ हाँ यही यही ऑफर है। हाँ मोस्टली।
एक मैंने कैरेक्टर किया था, जियो का ड्रामा था भोली बानो।
मुश्किल होती है आपको ये करने, आसान लगता है?
हाँ?
नहीं, मुझे तो लगता है अंदरूनी तौर पे मैं शायद वही हूँ।
वैसे ये सवाल पूछूंगा, कभी हुआ है कि ये इस तरह का चुड़ैली करेक्टर करने के बाद घर जाके भी वैसा बिहेव करना शुरू कर दिया हो?
सही बताऊं, दिल तो चाहता है।
हाँ रियली?
कि कोई हो जिसके साथ चुड़ैल वाला एक कैरेक्टर हो जाना।
अच्छा अच्छा, ओके।
अच्छा नहीं, वैसे मुझे मज़ा आता है negative characters करने में।
And why is that ji, why is that?
मुझे लगता है उसमें मार्जिन है, आप परफॉर्मेंस का मार्जिन है।
परफॉर्मेंस का मार्जिन, बिल्कुल ठीक बात है।
अभी मेकअप आर्टिस्ट ने मुझसे, हमारे इसी सेट के लिए मेकअप आर्टिस्ट ने कहा क्या आप जब कोई वो ऐसा वाला कैरेक्टर करती हैं तो वैसा ही मेकअप? मैंने कहा नहीं, मैं नहीं समझती कि कैरेक्टर वैसा करने के लिए मेकअप की ज़रूरत होती है। मैंने कहा नहीं, वो परफॉर्मेंस होनी चाहिए कि अगर आप एक खुर्रांट किस्म की सास या सौतेली माँ बनी है तो फिर वो आप नज़र आनी चाहिए कि आपको लोगों से गालियाँ तो पड़े ना अच्छे से, आप बाहर निकले चार पांच गालियाँ तो कान में आए तो मतलब कि आपने
हम्म हम्म हम्म
हाँ
वही कामयाबी है।
जस्टिस किया।
वाह वाह वाह।
<laughs>
कभी राह चलते रिएक्शन आए लोगों की हेट्रेड या नेगेटिविटी,
बिल्कुल आए होंगे।
मोस्टली यही भुगतती हूँ मैं, मैंने कल भी भुगता है।
फिर कैसे क्लैरिफाई, क्या कहती हैं?
आ, कल मैं गई हुई थी एक जगह पे अपना पेडिक्योर करवाने, तो वो जो रिसेप्शन पे लड़की बैठी हुई थी तो वो कह लगी मैम आपके ना इतने ख़तरनाक कैरेक्टर्स हम देख चुके हैं, जब आप आती थी ना यहाँ पे शुरू में तो हमें आपसे बड़ा डर लगता था। मैंने कहा अभी भी लगता है? कहेंगी नहीं अब हम हमारा पूरा जितना स्टाफ है आपका बड़ा दोस्त।
सर आ, आ, ये मुझे बताइए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं एक अच्छा और बढ़िया लेवल का न्यूज़ कास्टर बनने के लिए?
अच्छी मुस्बत सोच बहुत ज़रूरी है।
हम्म
जैसे एक्टिंग में स्ट्रेस, पॉजेस, इस इसमें जो है वो इसकी ज़रूरत है।
ये खबर पढ़ने का फ्लो होना चाहिए।
इंग्रेडिएंट्स एग्जैक्टली फ्लो होना चाहिए। आपने खबर शुरू कैसे की पढ़ना, फिर एंड कैसे की।
हम्म
अगर आपने कोई इंट्रो लिखा है तो उस इंट्रो में आप अपनी ज़ाहिर है एक्सप्रेशंस प्लस आवाज़ से भी तो उसमें जान डाल।
हम्म हाँ हाँ, आवाज़ के उतार चढ़ाव का एक एक्सप्रेशन है जो हमें सिखाया गया।
बिल्कुल। और हमने ज़ाहिर है जब हमने टीवी देखा तो उस वक्त पीटीवी पे ख़बरें देखा करते थे, तो मोहम्मद ज़ुबैर ज़ुबैरुद्दीन साहब, खालिद हमीद साहब और आपके अज़हर लोधी साहब, ये तो वो है ना जिनको हमने बचपने में देखा।
हाँ, अजहर लोधी जी जी।
फिर उसके बाद जब शौक़ चुराया या चराया <laughs> तो उस वक्त जो है जावेद इकबाल साहब।
ये ये जो जिन चीज़ों का आपने जिक्र किया ये शुरू से थी आपके अंदर ये चीज़ें?
मेरा ख्याल है शायद थी, शायद थी पॉलिश एग्जैक्टली, हाँ।
इनको पॉलिश करने की। ओके
उसके लिए फिर आपको अच्छे उस्ताद वो ज़रूरी है। और जिस इदारे में मैं था, मुझे बहुत सारे उस्ताद मिले।
ओके, और कौन उस्ताद आपको मिला इस काम को?
वैसे तो सभी उस्ताद होते हैं, लेकिन जो अच्छे वाले उस्ताद थे उसमें मैंने बताया सूफ़ी साहब, नासिर बेग चुग़ताई साहब, अज़हर अब्बास साहब जो आज भी मतलब इस फील्ड से वाबस्ता हैं, मंज़र नकवी साहब, और प्लस जितने भी आपके साथ काम करने वाले प्रोड्यूसर्स होते हैं।
अच्छा, वाह वाह, माशाल्लाह,
एक दौर था नुमान भाई के, अब तो ऐसा हो गया ना कि अब हम जो कंट्रोल रूम है उसमें काम करने वाले जो प्रोड्यूसर्स हैं उनसे अब सीनियर हो चुके हैं, तो अब हम उनको बता रहे होते हैं कि ये जो आपने किया ये गलत है, ये लफ्ज़ ऐसे नहीं है, ये ऐसे था, ये लिखना ऐसे था, इसमें इसकी अदायगी ऐसी होनी।
एग्जैक्ट। हम्म तो तलफ़्फ़ुज़ और उसकी अदायगी और ये ये चीज़ें ज़रूरी हैं।
एग्जैक्टली ज़रूरी है।
मैंने मोइन अख्तर साहब से कहा, मैंने कहा मोइन भाई ना मेरी इंग्लिश अच्छी है ना मेरी उर्दू अच्छी, मैं कैसे सर्वाइव करूँ? कह रहा जिस दिन तेरी इंग्लिश और उर्दू अच्छी हो गई ना तो घर बैठ जाएगा।
हाँ बड़ी बात।
हाँ हाँ, वाह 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 वाह।
बड़ी बात।
बहुत गिले शिकवे मुझे लगता है कि आपके मन में हैं टेलीविज़न को लेके और अपने काम को लेकर। कोई एक गिला शिकवा बताइए।
वर्किंग आवर्स।
और ये एतराज़ मुझे डे वन से रहा। You are absolutely right and I will definitely endorse that. हमारे मुल्क में बहुत सारे प्रोफेशंस हैं जिनमें वर्किंग आवर्स की कोई डिफाइंड नहीं है, और अगर डिफाइंड हैं भी तो वो किताबों की हद तक है।
बिल्कुल, किताबों की हद तक एक शिफ्ट होनी चाहिए।
हाँ,
आर्टिस्ट का काम देखिए हमारी फील्ड में
और जो और ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਨੇ ਨਾ, ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਥੱਲੇ ਲਟਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਲਟਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ,
सर लोगों के, मैंने आर्टिस्टों के देखा है।
ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਲਟਕ ਜਾਂਦੀ है।
ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਲਟਕ ਜਾਂਦੀ। हाँ
इतना ज़्यादा स्ट्रेसफुल काम है हमारा, वो कंटिन्यूसली बारह घंटे करके एक घंटा आने और एक घंटा जाने का लगा लिए तो फिफ्टीन आवर्स, अगर हम ट्वेंटी फोर आवर्स में से फिफ्टीन आवर्स सिर्फ काम करते रहेंगे, हम सोएंगे कब?
हाँ,
हम नेक्स्ट डे की भी प्रिपरेशन के लिए घर जाते ही कॉन्टिन्यूटीज आनी शुरू हो गई, अब ये भी कल ले आइएगा, वो भी ले आइएगा, वो भी ले आइएगा, वो रखते रखते रात एक बज जाता है। एक बजे अगर सोएंगे सुबह फिर हम उठ के काम में लग जाएंगे तो हमारी वो परफॉर्मेंस होगी ही नहीं जो हम देना।
आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि फ़नकार होके जो एक बात बोलती हैं तो वो चीज़ आ जाती है। वो क्रू जो इतनी इतनी
आए।
बिल्कुल।
दूर रहता है, जिसके
और जाने के बाद अब हम लोग
बिल्कुल।
पास अपनी कन्वेंस भी नहीं है, वो कितने बजे घर पहुंचता होगा और फिर मेरे ख्याल में मर के तीन घंटे के लिए घर जाता होगा, और उसमें भी उसने सोना भी है, खाना भी है और अगले दिन की तैयारी भी करनी है और फिर आ
बिल्कुल।
घर के काम भी
जाता है।
हमारे ऑडियो इंजीनियर बच्चे, मैंने अभी थोड़े दिन पहले उनसे पूछा,
सो I I think I think आपका आपका जो गिला है वो मैं रद्द करता हूँ और <laughs> रद्द करता हूँ, और मेरे ख्याल में सलूट आपको और मेरे जैसे लोगों को, उस क्रू को सलूट करना चाहिए जो हमारी वजह से, हमारी डेटों की वजह से दिन रात काम करता है।
बेशक बेशक बेशक
और पहले आते हैं बाद
बेशक।
सलूट टू देम जी।
चलिए
में जाते हैं।
हाँ जी, यहाँ वक्त हुआ है एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा। Welcome back to G Sarkar ji. जी सामिया जी, क्या कहते हैं सितारे?
सलमान भाई से बात पूछना चाह रहा हूँ। सलमान भाई बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है मेरा ये।
हाँ हाँ हाँ, बड़ा और बेस करता है ये प्रोग्राम
हाँ,
पूरा शो।
इसके सिवा।
आप इस बात को मानते हैं कभी कभी खुद चुगलखोर के पास जाना पड़ता है ताकि आपकी बातें दूसरों तक पहुंच सके, ये बात सच है?
अच्छा, मेरा तो नहीं, I don't, नहीं, बाकी
नहीं,
लोग इनके पास खुद आते हैं।
आ, इनसे पूछ, मैं तो खुद चुगलखोर हूँ।
हाँ नहीं आप बताएं।
हाँ, हाँ, पीआर का दूसरा नाम है ना, जिसे हम अक्सर कहते हैं सस्ती शोहरत हासिल करनी है तो आप ऐसी कोई चीज़ कर लें।
हाँ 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 करें। मैम आप करती हैं?
यार मेरे तो सर पे से गुजर गया, इतना अच्छा सवाल था।
बहुत अच्छे सर।
शुक्र है।
बहुत आसान बात है, आपको अपनी बात किसी को
अच्छा, ये
जवाब ना देना हो तो ये तरीका है।
हाँ हाँ
ये अभी अभी तक पौने दो सौ प्रोग्रामों में सबसे निचले दर्जे का सवाल था।
अच्छा जी, आ, पहले हम उनसे शुरू कर रहे हैं। सलमान, ये बचपन से ही when, where, why, inquisitive होना, क्यूरियोसिटी होना, तजस्सुस इनके अंदर बचपन से बहुत पाया जाता था, चीज़ों को एक्सप्लोर करना। इस टेम्परामेंट ने भी इनको बहुत सपोर्ट किया इस काम में, क्योंकि ज़ाहिर है सिर्फ I think extempore बोलने की जो क्वालिटी है वो when where Y से इनके अंदर आई हुई लगती है।
हाँ वाह
बहुत अच्छी बात।
और बड़े होम लविंग हैं, बीवी खुशकिस्मत है कि खासा बोझ शेयर कर लेते होंगे अपनी।
खुशकिस्मत होएगी या सख्त होएगी ਤਾਂ ਹੀ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ।
दोनों है,
आइडियल खाविंद है, आइडियल बाप हैं, और जैसे हवा को बंद नहीं किया जा सकता,
माशाल्लाह।
वाह।
तो सलमान का भी मिजाज जो है वो एक हवा की तरह है कि मनमौजी आदमी है।
मन मौजी, ओके।
लेकिन जो सबसे अच्छी बात है कि जो इनको जिसने चलाया कि एक तो स्टूडेंट आप बहुत अच्छे होंगे,
हाँ अच्छा अच्छी बात, अच्छा जुमला।
काफ़ी।
लक आपको बहुत सपोर्ट करती होगी जब आप पढ़ते हो।
क्योंकि हमारे हमारे प्रोग्राम में इस सोफे पे जो भी आके बैठता है ना, वो अपने आप को दुनिया का सबसे काबिल आदमी डिक्लेयर करके जाता है,
हाँ जी, काफ़ी लाजिम
हाँ,
ये याद रखिए।
और सामिया जी उसे पक्का कर देती।
नहीं, इसीलिए मैंने कहा, इसीलिए मैंने कहा काफ़ी हद तक।
और सामिया जी उसको पक्का कर देती।
बाकी फिर माशाल्लाह लगता है कि एक और पासपोर्ट की भी तैयारी इनको किस्मत कराएगी, और फेम का कार्ड भी बहुत अच्छा है। अल्लाह पाक की ब्लेसिंग है कि बुढ़ापा आपका सिक्योर है अल्लाह के फजल से। सिर्फ पैसों की प्लानिंग करते वक्त थोड़ा सा जो है, मुझे नहीं पता कि आप कहाँ मिस प्लानिंग कर जाते हैं सलमान, कि वहाँ पे थोड़ा सा आपको तवज्जो करनी पड़ेगी।
तो एहतियात करनी पड़ेगी, सारे पैसे हमारे पास रखवाने पड़ेंगे।
<laughs>
अच्छा सलमान भाई, एक माशाल्लाह इतना you are very knowledgeable person, तो एक टेक्निकल सवाल करने जा रहा हूँ, क्योंकि आप इसको जवाब देंगे।
बहुत अच्छे।
चलो
हाँ।
बहुत से लोगों का ये पॉइंट ऑफ व्यू मैंने नोट किया है कि वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है कि, कि एक खूबसूरत लड़की आपको एक खूबसूरत मुस्तकबिल नहीं दे सकती, लेकिन एक खूबसूरत मुस्तकबिल आपको एक खूबसूरत लड़की ज़रूर दे सकता है।
मेरा ख्याल है खूबसूरत मुस्तकबिल आपको कई खूबसूरत लड़कियां दे सकती हैं।
हाँ।
आप क्या देंगे जवाब?
सर मेरे ज़िंदगी में तो वो पहले वाली बात हुई है कि खूबसूरत लड़की की वजह से मेरा मुस्तकबिल खूबसूरत हुआ है।
अरे वाह
अरे वाह वाह वाह
ओए ओए ओए,
वाह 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 वाह,
वाह वाह वाह,
बस अल्लाह भाभी को सब्र दे बस।
बस बात खत्म यहाँ पे।
अच्छा वैसे एक बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आपका जो लाइफ पार्टनर है
आमीन। जी जी हाँ
ओ यस, दुनिया जन्नत है फिर आप।
वो स्ट्रॉन्ग है, आपके साथ खड़ा है, सपोर्टिव है, क्योंकि असल पता तभी चलता है ना, वो जो ओपरा विनफ्रे ने कहा था कि a lot of people would like to go with you in a limo limousine,
हाँ
हाँ,
but the person you are looking for is someone who will take a bus with you when the limo breaks.
वाह वाह वाह, क्या मायने इसके?
हाँ,
अब इसका उर्दू में बता दें, मतलब गाड़ी चलाते हुए ब्रेक ज्यादा ना मारो जब
मुश्किल है, मुश्किल है। हाँ
नहीं नहीं नहीं, आपके साथ लिमोजीन में अच्छी गाड़ियों में तो बहुत से लोग बैठने की ख्वाहिशमंद होंगे,
बीवी साथ बैठी हो। हाँ वाह वाह
हाँ
ठीक है ना। आपको ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो अगर गाड़ी ख़राब हो जाए और आप बस लेनी पड़ जाए तो वो आपके साथ बस में सवार हो।
वाह वाह
बस में सवार हो, सर पे सवार ना हो।
और इसी जगह पे गोरा एक और भी कोट कर गया कि if your father is poor that's your fate, but if your father in law is poor then the problem is with you, है ना?
वाह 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 वाह
वाह वाह जी सामिया जी,
जी हुमैरा साहिबा के सितारे क्या कहते हैं?
ये लड़की फुल ऑफ लाइफ है, जिनको जीने का आर्ट आता है।
हाँ
और I think थोड़ी सी क्योंकि नशेबो फराज जो रहे रिलेशनशिप के हाउस में हमें नज़र आते हैं, शायद वो वजह बनी है या इनको एक तैयारी सी इनके अंदर है और थोड़ा सा दुनिया से बेजारियत बढ़ी है, उसका रीज़न क्या है ये आप पूछिए।
बेजारी क्या ज़िंदगी के तल्ख तजुर्बात से गुजरने के बाद इंसान अंदर से कुछ, क्योंकि थोड़ा सा सेंसिटिव होता है, तो वो हाँ एतबार उठ जाता है बहुत सारी चीज़ों के ऊपर से।
बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन पिछले दो सालों से है कि,
ऐसे ही है कुछ,
क्योंकि मुझे ऐसा लगता है पिछले तीन चार साल में ये चीज़ अब मेरे अंदर बहुत ज़्यादा है कि तो फ़ानी जगह है, तो यहाँ हमने इतनी क्या क्या तैयारियाँ करनी है, आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को समेटो, जाने का सफ़र जो है उसको ही उसको आसान करो,
वहाँ की तैयारी कर। वाह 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 वाह, बढ़िया।
क्या बात।
लेकिन एक एक बात मैं कहूँगी कि हैं अब सही ट्रैक, अब इनको सुकून भी सही वाला पीस मिलेगा क्योंकि अभी हैं सही ट्रैक पे हैं, लेकिन वो ट्रांसफॉर्मेशन का जो टाइम है वो ज़रा पेनफुल सम टाइम हो जाता है।
मिलेगा।
जैसे उन्होंने अपने इंटरव्यू के आगाज़ में कहा बीइंग ए सिंगल पेरेंट, और ये ये सिंगल पेरेंट को डबल पेरेंट होते भी देख रही हैं दोबारा से आप?
हाँ, मेरा ख्याल है कि हुमैरा जी को मैं सिर्फ एक मशवरा दूंगी, ज़्यादा वक्त तन्हाई में नहीं गुजार।
नहीं,
मैं ज़्यादातर टाइम अकेले ही गुजारती हूँ, मैं काम और काम के बाद घर बस।
किस चीज़ से परहेज़ करें सेहत हवाले से?
हुमैरा जी को ना अपने जहाँ जहाँ बॉडी जॉइंट्स हैं इनकी केयर करनी है।
हाँ।
कल को अल्लाह ना करे जो बीपी के जो मसाइल हैं वो राइज़ हो सकते हैं। फूड लवर तो हैं तो स्टमक एरिया की भी एहतियात करनी है।
दवा भी दे दें, दवा
बड़ी अच्छी बात।
आ, वो जो है सलमान, इनको पानी ज़्यादा पीना चाहिए। पानी ऑक्सीजन के बाद दूसरी ज़रूरी चीज़ है।
पानी ज़्यादा भी पिए और कोशिश करें रात को टब में टाइम गुजारें।
पानी हैं?
<laughs> पानी पानी भर के।
ताकि सुबह जब उठे तो फूले में हो आप।
हाँ, पंचर का भी पता चल जाएगा।
हमारे एक डाकिया साहब है जो किसी न किसी का पैगाम ला के सुनाते हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो।
जी।
आइए शहरोज़ भाई,
अस्सलाम वालेकुम सर, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम वालेकुम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ए वन।
तबीयत ठीक है? सलमान भाई हैं और हुमैरा साहिबा आई हैं, तो किसका पैगाम लाए हैं?
जी जी सरकार, आज भी पैगाम है एक ऐसे लोगों के खिलाफ जो कि झूठी खबरें बना देते हैं।
ओहो,
वो कहता है कि ਚੈਨਲਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਘਟ ਗਿਆ ਚੱਕਰ, ਹੁਣ ਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਨਿਊਜ਼ ਐਂਕਰ,
हम्म,
ओए
होए होए होए।
ਤੇ ਐਸੀ ਐਸੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਚੈਨਲ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਲੈ ਸਹਾਰਾ,
हाँ हाँ हम्म,
हाँ जी,
ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਪਾਰਾ ਪਾਰਾ,
पारा,
वाह जी वाह,
ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਸਾਦੀਆਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ,
हम्म,
हम्म,
ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਾਲ ਮਸਾਲਾ ਲਾਂਦੇ,
ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ,
आहा आहा,
वेरी गुड।
ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਤੇ ਮੁਲਕ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ, ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਤੇ ਘਰ ਘਰ ਪੈਂਦੀ,
हम्म,
ਓਏ
अच्छा,
ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਪੂਰੀ ਰਿਸਰਚ ਲਿਆਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁੱਕੇ ਲਾਂਦੇ,
हाँ
ਆਏ ਹਾਏ,
हाँ हाँ हाँ।
आहा,
ਤੇ ਭਰਤੀ ਉੱਥੇ ਸ਼ਦਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਗੱਲ ਉਹ ਸੁਣੀ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਲੁਕਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ।
हाँ, ब्लर कर देते हैं या काला कर देते हैं या साय में सिलवट में दिखाते हैं।
हाय हाय।
हम्म,
हम्म।
ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਬਾਖਬਰ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੋਂ ਬੇਖਬਰ।
हाँ जी।
ਵਾਹ ਵਾਹ।
ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਝੱਟ ਦੀ ਖਬਰ ਵਿਖਾਉਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਗੱਲ ਦੀ ਲੱਸੀ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਤੇ ਛੱਡ ਦੋ ਇੰਜ ਦਾ ਜਬਰੀ ਬਣਨਾ, ਝੂਠੋ ਝੂਠ ਹੀ ਖਬਰੀ ਬਣਨਾ।
हम्म।
ਤੇ ਨਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੀ ਖੱਚ ਵਿਖਾਓ, ਵਿਖਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਸੱਚ ਵਿਖਾਓ।
हाँ हाँ।
ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰ ਲੋ ਖਬਰ ਖਬਰ, ਅੱਗੇ ਲੈਣੀ ਉਹਨੇ ਖਬਰ।
वाह
वाह वाह वाह।
क्या बात।
छोटे छोटे सवाल पूछने से पहले एक वक्फा बहुत ज़रूरी है। Let's take a quick break ji. Welcome back to G Sarkar. छोटे छोटे सवाल। सबसे वियर्ड खबर जो आपको भी पहली दफ़ा सुनने को मिल रही हो, पढ़ना तो बाद की बात।
ज़िंदगी की पहली ब्रेकिंग मतलब जो मेरी जो बड़ी थी वो आठ अक्टूबर 2005 का ज़लज़ला था।
हम्म।
तो वो मैं क्योंकि बैठा था वहाँ पे स्टूडियो में, तो वो ब्रेकिंग फिर मैंने पढ़ी थी और वाकई मुझे ख़ुद अंदाज़ा नहीं था कि आने वाले दिनों में ये कितना बड़ा एक एक समझ लें कि एक एक अलमिया बनेगा। उस वक्त मुझे अंदाज़ा नहीं था।
अलमिया बनेगा। और कोई मज़ाहिया तरीन खबर जो आपकी मेमोरी में हो?
हमने ख़बर पढ़ दी थी किसी के इंतकाल की, तो पता ये चला कि इंतकाल हुआ नहीं है अभी।
लो, फिर इसको मैनेज कैसे किया?
दुआ करके, दुआ करके,
दुआ करके।
सर, कोई ऐसी खबर जिसे पढ़कर आप खुद अफसुर्दा हो गए हो?
सानिया एपीएस की खबर थी, फिर वो जो ज़ैनब वाला वाक़या था लाहौर में, हकीकत में रोए हैं ऐसी खबरें, मतलब मैं वो तो वाली खबरें तो जो ना रुला देती हैं, इसमें कोई शक नहीं है।
एपीएस रोए हैं। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। तो कभी हुआ है कि खबर पढ़ रहे हैं और एकदम निच्छ आ गई है या छींक आ गई है?
छींक अल्लाह का शुक्र है कभी इतने मतलब यानी कि सत्रह अठारह साल के करियर में ऑन एयर कभी छींक आई नहीं है।
ये भी होता है कि अ, अ, अभी कट करके नहीं गए होते, क्योंकि अक्सर ऐसे ब्लूपर्स लगे होते हैं या कोई गलत तलफ़्फ़ुज़ की खबर पढ़ देती हैं खवातीन।
ब्लूपर्स आ जाते हैं। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
वो नौमान भी उस ज़माने का है जब ज़्यादातर खबरें रिकॉर्ड होती थी। उस रिकॉर्डिंग के दौरान इतने ब्लूपर्स होते थे, वो दो तीन दफ़ा ऐसा हुआ, वो रिकॉर्डिंग संभाल के रख लेते थे, बाद में होने।
हाँ, but but now you have to be very careful because आप लाइव जा रहे होते
लाइव है और अब अल्हम्दुलिल्लाह लाइव तो आदत पड़ गई है कि अगर रिकॉर्डिंग का कोई कहता है तो जान जाती है, कहता है यार लाइव ही करा लो।
जब बाज़ औक़ात न्यूज़ चल रही होती है, हम खुद ऐड कर रहे होते हैं, कराची में तूफानी बारिश, एक ही खानदान के पांच अफराद गीले हो गए।
लाइव।
<laughs> अरे
यार इतना तू अगर हंसाएगा तो तेरी दो परसेंट बढ़ानी पड़ेगी। <laughs> सर, आपका पसंदीदा अंपायर और कमेंटेटर कौन है जी?
अलीम डार साहब अंपायर, क्योंकि
अलीम डार।
क्या बात,
कमाल अंपायर है, इसमें कोई शक नहीं है, ज़बरदस्त।
ओके,
और कमेंटेटर अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, टोनी क्रेग,
अवार्ड ले चुके आईसीसी से।
ये मैं कुछ लोगों के नाम लेता हूँ, आप क्या कहेंगे? एंकर्स ही हैं सारे के सारे। शाहजेब खानजादा साहब, चुलबुले ज़ैनब अब्बास साहिबा, काशिफ अब्बासी साहब, इमरान रियाज खान साहब, no comment, Arshad Sharif साहब, कामरान खान साहब, सलीम साफ़ी साहब।
चुलबुले, जीनियस, हाजिर जवाब, no comment, क्रीज से निकल के खेल, लेजेंड। सलीम साफ़ी साहब कहते ना कि भिगो के मारते।
ओके सर, मुश्किल तरीन मेहमान जिसने टफ टाइम दिया हो?
मुश्किल तरीन मेहमान कोई भी हो सकता है, कभी मीरा जी भी हो सकती है। मीरा जी रही हैं वैसे मुश्किल, उनके उनके मूड के हिसाब से फिर आपको मोल्ड करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ों को।
वो तो ऑल टाइम मुश्किल।
सर शदीद गुस्से की हालत में कोई लतीफ़ा सुनाए तो हंसी आती है या गुस्सा आता है मजीद?
डिपेंड करता है कौन सुना रहा है।
आपका पहला सेलिब्रिटी क्रश कौन था सर?
था नहीं, अब भी है, माधुरी दीक्षित।
अब भी है कौन?
अरे वो same here, salute salute sir.
क्या बात है, क्या बात है, हो जाए।
Madhuri को फोन मिला है सर, आपकी तो बात है।
जिंदगी में कोई रिग्रेट सर?
बहुत सारे हैं, हाँ बहुत सारे हैं एग्जैक्टली।
बहुत सारे और होते हैं। और आने वाली पौध जो इस मीडिया में और न्यूज़ एंकर बनना चाहती है, क्या पैगाम देना चाहेंगे? कैसे वो एंटर कर सकते हैं ये शोबे में?
आजकल तो सबसे आसान है, इंस्टा अकाउंट बनाएं, यूट्यूब चैनल बनाएं, कुछ भी कर लें। असल बात यह है कि उनको ये रियलाइज़ करना होगा कि वो जो कर रहे हैं क्या वो सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और उसके लिए उनको कुछ ऐसे लोगों को अपना आइडियल भी बनाना पड़ेगा या ऐसे लोगों को देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, जहाँ से उनको सही और गलत की पहचान मिलेगी।
बहुत अच्छी बात। बहुत सारी तालियां सलमान भाई के। हमारा साहिबा, छोटे छोटे सवाल, कोई डर जो आपको हमेशा लाहक है, कोई है वहम?
क्या बात।
किसी ऐसी जगह खड़े हो जहाँ अचानक लाइट चली जाए और किसी चीज़ से टकरा ना जाए, ये खौफ हमेशा रहता है।
ये फोबिया है आपको?
जी जी नहीं, लिफ्ट में नहीं, अगर लाइट चली जाए कहीं तो।
लिफ्ट में होता है, घबराहट होती है?
आप पता है, हैं?
अदरवाइज नहीं, अदरवाइज नहीं।
अच्छा ठीक है, आजा
नहीं, आप पता है कैसी लिफ्ट में जाएं, जब लिफ्ट खोले ऊपर सीढ़ियां जा रही है,
नहीं, लिफ्ट से है ही नहीं लाइट।
यार, वैसे बड़ा खूबसूरत आइडिया कि आप लिफ्ट क्यों नहीं ले लेते?
खड़े।
लिफ्ट खुली है तो सीढ़ी है ऊपर। कोई मशवरा जो आप पाकिस्तानी खवातीन को देना चाहती हो जी?
मैं क्या मशवरा दूंगी किसी को?
तो देने दो। हाँ, वो आप मशवरे लब रहे हैं। कोई एक चीज जो आपका बस चले तो फौरन बैन कर दें जी।
क्या
बड़ा आपने अजीब से मुझे एक जेस्चर दिया है। नहीं, ये बात नहीं करनी।
भाई ये तो इतने शोज आ रहे होते हैं ना सियासत पे,
आपको पता है क्या, आपको पता है क्या कहने वाली है?
अच्छा, वो मुझे देख के कह रही है <laughs> सियासत में जो शोज आ रहे थे वो बैन कर दें,
इधर तो देखें सियासत पे जो इतने शोज आ रहे होते हैं ना वो फौरन बंद हो जाने
करंट अफेयर के प्रोग्राम
आप
आपका मतलब?
चाहिए,
चैनल ही बंद कर दें, आप टीवी बंद कर दें।
अच्छा वैसे मैं मैं आपको ये हम लोग समझते नहीं है, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी रहते हैं ना, इतने डिप्रेस हो जाते हैं इस मुल्क के हालात, ये करंट अफेयर्स के प्रोग्राम देखिए, up to certain extent she is right.
लोगों को बिगाड़ रहे हैं वो। उफ।
Is right, yes.
Sir पसंदीदा ड्रामा और क्यों अपना?
एक पसंदीदा ड्रामा दश्त,
लेकिन क्यों?
अच्छा दस, और क्यों?
वो जब देखा था हमने उस वक्त, वो उस टाइम के जो ड्रामा आते थे उनसे बड़ा हटके था, स्टोरी बड़ी हटके थी, बहुत खूबसूरत ड्रामा, उसके सीन्स बड़े प्यारे थे।
अच्छी बात, अच्छी बात, ज़्यादा ज़्यादा एलेबरेट ना करें। अच्छा, एक सुबह जागे और बैंक की तरफ से आपको फ़ोन आए, आपके अकाउंट में पचास लाख रुपए जमा हुए हैं, क्या करेंगी?
मैं उनसे कहूँगी रॉन्ग नंबर।
आपके लिए किसी भी रिश्ते या ताल्लुक में डील ब्रेकर क्या है?
Of course miss commitment.
Miss commitment. पैसों की जरूरत पड़ जाए तो पहला फोन किसको करती हैं?
चैनल के अकाउंटेंट को।
कि भाई मेरे पैसे दे दो।
तो वो कहता है रॉन्ग नंबर।
वो कहते हैं रॉन्ग नंबर।
Wrong number.
किसके साथ गॉसिप करने का मजा आता है?
इसके साथ गॉसिप करने का गॉसिप तो सभी के साथ करने का मज़ा आता है, सेट पे जब बैठो तो बहुत मज़ा आता
कोई है दोस्त? बच्चों की कोई तीन आदतें जो आपको बहुत इरिटेट करती हैं?
है। बच्चों की हर आदत ही इरिटेट करती है, स्पेशली वो जो घरों में हर चीज़ उठा के नीचे फेंक के तोड़ने वाली होती हैं और चीज़ें इधर उधर करके और बिखरा देने वाली, वो चीज़ें इरिटेट करती हैं। बच्चे बच्चों का भी मेरे बारे में यही ख्याल है कि औरत इतनी सजा के क्यों रखती है।
बच्चों का भी आपके बारे में यही ख्याल है। ओके ओके, अच्छी बात है। कोई जगह जो बहुत ख्वाहिश के बावजूद अभी तक आप ना जा पाई हो?
नहीं, कोई भी नहीं है, पता नहीं, मेरी ऐसी कोई
सब जगह जा चुकी हैं आप।
ऐसे कोई कहीं मन चाहता है जाने को?
ख्वाहिश में जगह नहीं है। नहीं, मुझे मेरी ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं है, नहीं ऐसी कोई जगह नहीं है।
खुदा का वास्ते वापस चली जाए। Thank you for wasting our time. Salman भाई बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत शुक्रिया हुमैरा साहिबा, thank you very much.
Thank you, thank you so very much, thank you
It was pleasure having both of you in
Same here, same
so very
G Sarkar.
here.
much, so kind.
अपना खास ख्याल रखिएगा। ज़िंदगी में जब सवाल पूछे जाएं तो हुमैरा साहिबा की तरह सोच में नहीं पड़ जाना।
नहीं,
कुछ बातें मज़ा लेने के लिए भी पूछी जाती हैं या फॉर द फन सेक होती हैं, तो उनका फ़ौरन जवाब देना चाहिए। लेट्स हैव फन और खुश रहें, जैसे वो खुश रहती हैं आप सब भी खुश रहें और खुशियाँ बांटें एक दूसरे में। सिर्फ इसकी शॉर्टेज हो रही है, बाकी सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माशरे में बे इंतहा बढ़ती चली जा रही है।
एक जुमला मैं कहना चाहूँगा नुमान कि
ज़रूर ज़रूर,
खुशियों की कमी।
इस शो के हवाले से जो मुझे वाकई मज़ा आया, क्योंकि कई ज़ाहिर शोज़ में हम खुद भी होस्ट होते हैं, आ, यकीन जाने मज़ा आया है आज कि आ, बहुत से शोज़ ऐसे हैं मैं देख रहा हूँ आजकल जो आ, इसी जॉनरे के हैं कि वहाँ पर बात कम होती है और जुगत ज़्यादा होती है, और वो भी ऐसी जुगत के उस पर शायद हंसी भी ना आए।
हाँ। हम्म, अरे अल्लाह अकबर।
मेरे ख्याल ये कंटेंट जो है ना वो बड़ा ज़रूरी है, तो वो जो आपका शो जनरेट कर रहा है, और आज मुझे भी ज़ाती तौर पे मज़ा आया, मज़ा आया seriously.
हमारी सलमान भाई और हुमैरा साहिबा, सच्ची और ईमानी बात बताऊं, जुगत तो खैर नहीं है और बड़ी मज़ेदार बातें करते हैं और हम इंजॉय भी करते हैं। ज़रूरी नहीं है किसी का मजाक उड़ाया ही जाए, जो कि होता है मुख्तलिफ़ जगहों पे, हम उस पर बिलीव नहीं करते और ना ही कभी हमारा वो जॉनरा रहा है। मजाक करते ज़रूर हैं हल्का फुल्का। और मज़े की बात है, जैसे आपने कहा और हुमैरा साहिबा भी कह रही, वो लगता है कि हम एक ही कमरे में बैठे गपशप कर रहे हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं, and you feel like talking your heart out. अपना खास ख्याल रखिएगा, खुदा हाफ़िज़। Thank you sir.
Sir thank you very much.
<laughs>
Thank you.
Thank you, thank you, thank.
अल्लाह अकबर।